नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। Supreme Court ने पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के मोदी सरकार के फैसले पर मुहर लगा दी है, यानी कि जम्मू कश्मीर को लेकर के Article तीन सौ सत्तर पैंतीस ए को जो हटाया गया था उसको सही बताया है। साफ कर दिया है कि तीन सौ सत्तर एक अस्थायी प्रावधान था, संविधान सभा की सिफारिशें राष्ट्रपति पर बाध्य नहीं थी। संवैधानिक बेंच के मुखिया डी वाई चंद्रचूड़ थे, जो चीफ जस्टिस हैं। बेंच में सी जे आई के अलावा justice Sanjay Kishan Kaul, justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai और जस्टिस सूर्यकांत शामिल रहे। सी जे आई D Y Chandrachud, justice Gavai और जस्टिस सूर्यकांत ने एक फैसला दिया है, जबकि जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस एस के कौल ने अलग फैसला सुनाया है। Supreme Court ने दिसंबर दो हज़ार अठारह में जम्मू कश्मीर में लगाए गए राष्ट्रपति शासन की वैधता पर फैसला देने से इनकार कर दिया है। एस सी ने कहा है कि इसे याचिकाकर्ता द्वारा विशेष रूप से चुनौती नहीं दी गई थी। जम्मू कश्मीर राज्य भारत का अभिन्न अंग अब बन गया है। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक और तीन सौ सत्तर से एकदम स्पष्ट है। सी जे आई ने साफ कर दिया है कि तीन सौ सत्तर एक अस्थायी प्रावधान है। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के तहत राष्ट्रपति की अधिसूचना जारी करने की शक्ति अनुच्छेद तीन सौ सत्तर का अस्तित्व समाप्त हो जाता है। जम्मू कश्मीर संविधान सभा के विघटन के बाद भी कायम रहती है। हमें यह निर्धारित करना आवश्यक नहीं लगता कि जम्मू कश्मीर का यूटी में पुनर्गठन वैध या है या नहीं। केंद्र शासित प्रदेश के रूप में लद्दाख के पुनर्गठन को बरकरार रखा गया है, क्योंकि अनुच्छेद तीन राज्य के एक हिस्से को केंद्र शासित प्रदेश बनाने की अनुमति देता है। सी जे आई ने साफ कर दिया है कि हमें नहीं लगता कि राष्ट्रपति की शक्ति का इस्तेमाल दुर्भावनापूर्ण था। हम राष्ट्रपति के शक्ति के प्रयोग को वैध मानते हैं। सी जे आई ने अपने आदेश में कहा है कि ये सवाल खुला है कि क्या संसद किसी राज्य को केंद्र शासित प्रदेश में बदल सकती है। हम निर्देश देते हैं कि भारत के चुनाव आयोग द्वारा तीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव कराने के लिए कदम उठाए जाए, राज्य का दर्जा जल्द से जल्द बहाल किया जाए। तीन सौ सड़सठ का प्रयोग करके अनुच्छेद तीन सौ सत्तर में संशोधन के संबंध में मैंने कहा है कि जब कोई प्रक्रिया निर्धारित की जाती है तो उसका पालन करना होगा, पिछले दरवाजे से संशोधन की अनुमति नहीं है, जस्टिस एस के कौल ने कहा। विद्रोह के कारण आबादी के हिस्से का पलायन हुआ और ऐसी स्थिति में सेना बुलानी पड़ी। राज्य के लोगों ने भारी कीमत चुकाई और लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी आघात से गुजरना पड़ा। इसका इलाज जरूरी था। जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ में संशोधन करना कानून की दृष्टि से गलत था, लेकिन वहीं उद्देश्य तीन सौ सत्तर के जरिए प्राप्त किया गया और इसलिए दो सौ तिहत्तर को वैध माना गया। पांच जजों की बेंच ने सोलह दिन तक सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रखा था। बीस से ज़्यादा याचिकाओं के जरिए Article तीन सौ सत्तर को निरस्त करने के केंद्र के फैसले को चुनौती दी गई थी। पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को सरकार ने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को निरस्त कर दिया था। यह पूर्ववर्ती जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा देता था। राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया गया। तीन सौ सत्तर पर सुनवाई के दौरान Supreme Court ने कई नामी गिरामी वकीलों की दलीलें सुनी। केंद्र की ओर से attorney general R Venkataramani, solicitor general Tushar Mehta, Senior advocate Harish Salve, Rakesh Dwivedi, V Giri और अन्य ने दलीलें पेश की। याचिकाओं की तरफ से कपिल सिब्बल, गोपाल सुब्रमण्यम, राजीव धवन, जफर शाह, दुष्यंत दवे और अन्य सीनियर एडवोकेट ने जिरह की। याचिकाकर्ताओं की दलील थी कि Article तीन सौ सत्तर को निरस्त नहीं किया जा सकता। जम्मू कश्मीर संविधान सभा की सिफारिशें से ही राष्ट्रपति उसे निरस्त कर सकते थे। संविधान सभा उन्नीस सौ इक्यावन से सत्तावन तक फैसला ले सकती थी, लेकिन उसके बाद इसे निरस्त नहीं किया जा सकता। कपिल सिब्बल ने Supreme Court में कहा कि जम्मू कश्मीर संविधान सभा का कार्यकाल खत्म हो गया था, ऐसे में उन्नीस सौ सत्तावन के बाद इसे निरस्त नहीं किया जा सकता। केंद्र सरकार के सॉलिसिटर जनरल ने कहा था कि गृह मंत्री ने जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल पेश करते हुए कहा कि सही समय आने पर राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा, केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा अस्थायी नहीं है। सॉलिसिटर जनरल ने Supreme Court में कहा कि आज़ादी के पचहत्तर साल बाद वहां के लोगों को एक अधिकार मिला है जिससे वो वंचित थे। इसे निरस्त किए जाने से देश के अन्य लोगों को जो बड़ी संख्या में मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, वह अधिकार जम्मू कश्मीर के लोगों को मिल गया, उन्हें एक व्यापक संप्रभुता भी मिली है। इस तरीके से पक्ष विपक्ष में दलीलें दी गई और Supreme Court ने साफ कर दिया कि जो सरकार ने और संसद ने तीन सौ सत्तर हटाने का फैसला लिया वो सही है, और जो जहाँ तक संविधान सभा की बात है वो संविधान सभा नहीं थी, फिर भी ये अधिकार मिला हुआ है संसद को, उसने अपने अधिकारों के तहत ही ये काम किया है। यानी कि जो विपक्ष में दलीलें दे रहे थे कि उन्नीस सौ सत्तावन के बाद ऐसा नहीं किया जा सकता है, उनकी मांगों को खारिज कर दिया गया। रहिए न बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.